नमस्ते बच्चों, आज हम विशे परिसर अध्यन के अंतरगत पाठ छे स्वराज्य स्थापना की प्रतिग्या इस पाठ की जानकारी प्राप्त करेंगे पूने की दक्षिन पक्षिम दिशा में इस्तीत राईश्वर का मंदीर बड़ा सुन्दर स्थान था इस विशन 1645 में वहां एक विलक्षन घटना घटी शिवाजी महराज और आसपास की घटी के कुछ मावले विचार विमर्ष करने के लिए वहां एकठे हुए थे उस घने जंगल में पेडो और जाडियों के बिच इस्तीत राईश्वर के मंदीर में मावले शिवाजी महराज के साथ किस बात पर चलचा कर रहे थे शिव शंकर से वे क्या मांग रहे थे आपको पता है वह मांग रहे थे, शिवा जी महाराज आयू में अभी बहुत छोटे थे, परंतु उनकी महत्वा कांख्षा उची थी, उन्होंने एक बड़ी योशना बनाई शिव मंदिर में एकठे हुए, अपने साथियों से उन्होंने बड़े उत्सा और विश्वास के साथ कहा साथियों, क्या आज मैं तुम्हें अपने मन की एक बात बताओं, हमारे पिताजी शहाजी राजे विजापुर के सरदार है, उन्होंने ही हमें यहां की जागिर का अधिकार दिया है सब कुछ तो ठीक चल रहा है, मगर साथियों, मुझे इसमें जरासी भी खुशी नहीं है सुल्तान की जागिर से हम क्यूं संतुष्ट रहें, दूसरों के हाथ से हम पानी क्यूं पिये, हमारे चारों तरफ कई दूसरे राच्चे हैं उनमें प्राय युद्ध चलते रहते हैं, इन युद्धों में हमारे आदनी व्यर्थी मरते हैं, बहुत से परिवार बेघर हो जाते हैं, हमारे प्रदेश की बरबादी होती है, इतना सब सहकर भी हमें क्या मिलता है, पराधिन्ता, पराधिन्ता अर्थात, दूसरों की दूसरों के लिए हम कितने दिनों तक कटते मरते रहेंगे बताईए आप ही बताईए जागिर के लोब से क्या हाँ इसे ऐसे ही चलने देंगे। बोलिए बाल राजे बोलिए अपनी मनो कामना हमें बताईए आप जो कहेंगे वह करने के लिए हम तयार हैं। जी हाँ राजे आप जो कहेंगे वही हम करेंगे अपने प्राण भी देंगे वे सभी तेजसुय युआवीर एक स्वर में बोल उठे। सब प्रैत्न करेंगे हम सब कस्ट उठाएंगे सभी अपने प्राण अरपड करने के लिए तयार रहेंगे हम सब का लक्ष है हिंदुवी स्वराज्य आपका हमारा सब का स्वतंत्र राज्य स्थापित करना है दूसरों की परादिनता हमें स्विकार नहीं है उठो इस रायश्वर को साक्षी मान कर हम प्रतिग्या करें स्वराज्य स्थापना के लिए हम अपना सर्वस्व अरपण करेंगे सारा मंदीर सिवाजी माराज के शब्दों से गूंज उठा अंत में उन्होंने निश्य पुर्वक कहा यह स्वराज राज्य हिंदी स्वराज्य के रूप में हो ऐसी इश्वर की इच्छा है इश्वर की इस मनो कामना को हम पूरी करेंगे वे सारे मावले स्वराजी की शपत लेकर रायश्वर के मंदिर से बाहर आए शिवर जी महराज का मन भावभीवत हो गया पूरे आते ही वे लाल महल में मा साहिब के पास के उन्होंने घटिद घटना का वननन माता जीजा बाई से किया मा साहिब धन्ने हो गई उन्हें विश्वास हुआ कि उन्होंने जो सोचा था बाल शिवाजी राजे उसे अवश्य पुरा करेंगे शिवाजी महराज अपने नए कार्ये में जुट गए मावलों को लेकर वे तलवार बाजी करने लगे होड सवारी करना, पहाडियों में दुरगम मार्ग धुनना दर्रों, घाटियों, एवं, गुप्त मार्गो आधि का निरिक्शन करना उनकी दिन चर्या हो गई शिवाजी महराज ने मावलों का रिदे जीत लिया ये वह मावले शिवाजी महराज के लिए पागल हो गए उनका मानना था कि जीएंगे तो शिवाजी महाराज के लिए और मरेंगे तो शिवाजी महाराज के लिए शिवाजी महाराज की गतिविद्य समुंद्र के जुआर के समान बढ़ती गए शिवाजी मारज ने पूने के आसपस के सभी गड़ और किलो का अपने साथियों के साथ निरिक्षन किया उनने गुप्त मारगो, सुरंगो, तहखानो, गोला, बारूद, अश्ट, शस्ट्र तता शत्रु सेना के स्थलों की पूरी जानकारी शिग्र ही प्राप्त कर ली मावल प्रदेश में जगा जगा कई देश मूख अपनी अपनी जागीर संभाले बैठे थे उन्हें अपनी जागीर का बहुत लोब था, वे जागीरों के लिए आपस में लड़ते जगडते रहते थे इन जगडों में मराठों की शक्ती अनायासी बरबाद हो रही थी यह बाद शिवाजी माराज ने अच्छी तरह जान ली थी उन्होंने उसे रोकने का द्रेण निश्य किया शिवाजी माराज देश मुखों के गाओं में जाते और उन्हें ये बात समझाते उन्हें स्वराज्य की उद्देश से प्रभावित करते शिवाजी माराज ने अपनी मदुर्वानी से उन्हें अपना बना लिया परंतु कुछ लोगों ने उनकी अवग्या की। उन्हें भी शिवाजी महाराज सही रास्ते पे ले आए। मराठो के आपसी जगडों को उन्होंने समाप्त करवाया। सब उन्हें धन्यवाद देने लगे। गती से बढ़ने लगी। शिवाजी महाराज के नाम से जागीर का प्रशाशन प्राराम्भ हुआ। शहाजी राजे ने शिवाजी महाराज की स्वतंत्र राजमुद्रा तयार की। वह इस प्रकार थी। शहाजी राजे के सुपुत्र शिवाजी राजा की राजमुद्रा लोकों के कल्यान के लिए है। यह संदेश देने वाली राजमुद्रा स्वराजी की स्थापना का संकेत ही थी। उस कालखंड में राजमुद्रा प्राहय फार्सी भासा में उकेरी जाती थी परंतु शिवाजी महाराज की राजमुद्रा संस्क्रित भासा में थी। स्वराजी की तरह ही स्वभाशा और स्वधर्म भी चाहिए किंतरु दूसरे धर्मों का द्वेश भी न हो। अगर आपको यह पार्ट समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा।